सो यार कैसे हैं आप लोग, फिर से स्वागत है आपका एक और कमाल के वीडियो में, जिसमें मैं Arrow Season 1 Episode 10 की कहानी से आपको रूबरू कराऊंगा। फ्रेंड्स, इसके पहले के सारे एपिसोड को मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से अपने चैनल पर ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन, आई बटन या फिर इस वीडियो के एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को देखने के बाद बाकी की सारी वीडियोज़ को भी देख लेना, ताकि आपको इस सीरीज से जुड़ी सारी कहानियाँ अच्छे से क्लियर हो सके। सो यार अब ज़्यादा देर न करते हुए सीधा हम लोग एपिसोड की कहानी की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारी आज की कहानी शुरू होती है और हम लोग जोहाना के भाई डैनी को देख पाते हैं। बात करें फ्रेंड्स हम लोग डैनी की, तो डैनी एक फायर फाइटर था और जोहाना वही लड़की थी जिसके साथ लॉरेन काम किया करती थी, यानी जो लड़की लॉरेन के साथ हर समय उसके ऑफिस में रहा करती थी वही जोहाना थी। चूँकि डैनी एक फायर फाइटर था, इसीलिए वह अपने काम के सिलसिले में बाहर निकला हुआ होता है और एक बिल्डिंग में लगी हुई आग को बुझाने की कोशिश कर रहा होता है कि तभी इसके पास एक इंसान आता है और इस पर तेल छिड़क कर इसे मारने की कोशिश करता है, पर लाख जाने के बाद भी डैनी खुद को नहीं बचा पाता और इस इंसान के हत्थे चढ़ जाता है, यानी इस मास्क पहने हुए इंसान के द्वारा मार दिया जाता है। अब सीन शिफ्ट होता है ओलिवर के पास। चूंकि पिछले एपिसोड में ओलिवर बुरी तरह से घायल हो चुका होता है, इसीलिए यहाँ पर पिछले एपिसोड के बारे में सोचता हुआ ओलिवर ढेर सारी प्रैक्टिस कर रहा होता है ताकि किसी तरह से वह ब्लैक मास्क पहने हुए इंसान या फिर ब्लैक Arrow को यूज करने वाले इंसान को मार सके। ओलिवर यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहा होता है कि तभी यहाँ पर डिगल आता है। चूंकि पिछले एपिसोड में वॉल्टर गायब हो चुका होता है, इसीलिए डिगल इससे पूछता है वॉल्टर का कुछ पता चला, जिस पर ओलिवर कहता है मुझे लगता है डिगल वॉल्टर को खोजने से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ काम है और मैं उन सारी चीज़ों पर वर्क कर रहा हूँ। ओलिवर के इतना कहते ही हमारी कहानी फ्लैशबैक में चली जाती है, जो ठीक वहीं से शुरू होती है जहां पिछले एपिसोड का फ्लैशबैक खत्म हुआ था। चूंकि पिछले एपिसोड में याहू फेही को एडवर्ड के आदमियों ने किडनैप कर लिया था और इन सारी चीज़ों से डरता हुआ ओलिवर यहाँ से भाग रहा होता है कि तभी ओलिवर का पीछा करता हुआ एक इंसान इसके पीछे आता है। यहाँ पर ओलिवर जैसे तैसे करके इस इंसान से लड़ाई झगड़ा करता है और आखिरकार इस इंसान को मार देता है। ओलिवर एडवर्ड के आदमी के कपड़े को पहनता हुआ यहाँ से जा रहा होता है कि तभी ओलिवर को उसके पॉकेट में कुछ चाबियां और एक मैप दिखाई पड़ता है। यहाँ पर ओलिवर इस मैप को देख रहा होता है कि तभी इसी के साथ ये फ्लैशबैक खत्म हो जाता है और सीन वापस से प्रेजेंट में आती है। आगे हम लोग लॉरेन और जोहाना को एक साथ उनके ऑफिस में देख पाते हैं, जो अपने काम के सिलसिले में एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं कि तभी यहाँ पर क्वेंटिन आता है, जो डैनी के मरने की खबर जोहाना को देता है। अपने भाई के मौत की खबर सुनकर जोहाना को बहुत ज्यादा बुरा लगता है और वह लॉरेन को पकड़कर रोने लगती है। अगले क्षण हम लोग मोयरा को देख पाते हैं, जो अपने घर में वॉल्टर की तस्वीर को देखकर रो रही होती है कि तभी ओलिवर इसके पास आता है और साथ में डिनर करने को बोलता है, जिस पे मोयरा मना कर देती है। आगे ओलिवर अपनी बहन टिया के पास जाता है और टीवी देखने लगता है। टीवी देखने के क्रम में ओलिवर को पता चलता है पिछले छह सप्ताह से घायल होने की वजह से ओलिवर Arrow बनकर शहर में गुनाहगार को मारने या फिर गुनाह कम करने नहीं गया है, इसीलिए शहर में गुनाहगार की संख्या 16% तक बढ़ गई है और शहर में अफरा तफरी का माहौल है। इसी क्रम में हम लोग लॉरेन और Tommy को देख पाते हैं, जो एक दूसरे के साथ होते हैं और एक दूसरे के साथ रोमांस कर रहे होते हैं कि तभी इनके पास जोहाना आती है। यहाँ पर जोहाना की बातों से इन दोनों को पता चलता है, जब डैनी की मौत हुई थी तो उसके यूनिफॉर्म से ढेर सारे तेल के रिमेंस मिले थे, पर जहाँ डैनी आग बुझाने गया था वहाँ पर ना ही कोई तेल था और ना ही कोई तेल का रिमेंस। डैनी का यूनिफॉर्म 500 डिग्री तक के टेम्परेचर को बर्दाश्त कर सकता था और जिस आग को डैनी बुझाने गया था उसका मैक्सिमम टेम्परेचर 250 डिग्री सेंटीग्रेड था। आगे जोहाना डैनी की फोरेंसिक फाइल को लॉरेन को दिखाते हुए कहती है, मेरे भाई का सूट अगर 500 डिग्री तक के टेम्परेचर को बर्दाश्त कर सकता है तो वह 250 डिग्री वाले टेम्परेचर से कैसे जल सकता है? मेरे भाई को किसी ने जलाया है क्योंकि उसके सूट पर ढेर सारे तेल के रिमेंस मिले थे। लॉरेन को जोहाना की बातें सही लगती है और वह अपने पिता क्वेंटिन से सारी बातों को डिस्कस करते हुए डैनी के फाइल को रीओपन करने को कहती है। बार बार रिक्वेस्ट करने के बाद भी क्वेंटिन अपनी बातों पर अड़ा रहता है। यहाँ पर ये दोनों बात कर रहे होते हैं कि तभी क्वेंटिन के पास एक आदमी आता है और Arrow के द्वारा क्वेंटिन को दिए गए फोन को क्वेंटिन को रिटर्न करते हुए कहता है, सर इस फोन को बहुत ही अलग तरीके से बनाया गया है, अगर हम लोग इस फोन को रिट्रेस या फिर इसमें कुछ छेड़छाड़ करने की कोशिश करेंगे तो यह फोन खराब हो जाएगी। मुझे नहीं लगता है कि आपको इस फोन के साथ कुछ छेड़छाड़ करनी चाहिए। इतना कहने के बाद ये इंसान यहाँ से चला जाता है। आगे लॉरेन फिर से अपने पिता क्वेंटिन को डैनी की फाइल को रीओपन करने को कहती है, जिस पर क्वेंटिन नहीं मानता और यहाँ से चला जाता है। चूंकि यह फोन Arrow का था, इसीलिए क्वेंटिन के यहाँ से चले जाने के बाद लॉरेन इस फोन को उठाती है और फिर क्वेंटिन के ऑफिस से बाहर निकलने के बाद वह Arrow को फोन करके डैनी की सारी सच्चाई बताती है। चूंकि Arrow सच्चाई का पुतला था, यानी वह हर समय सच्चाई के लिए काम किया करता था, इसीलिए वह लॉरेन के द्वारा बताई गई बातों को एक्सेप्ट करते हुए डैनी के केस पर काम करना शुरू कर देता है। इसी क्रम में Arrow कई दफा अपनी पहचान छुपाते हुए लॉरेन से मिलता है और डैनी के केस के बारे में डिस्कस करता है। अगले क्षण हम लोग Tommy को ओलिवर के साथ देख पाते हैं। जैसा आपको पता है फ्रेंड्स, ओलिवर ने Tommy को अपना मैनेजर नियुक्त किया था, इसीलिए ये दोनों मिलकर ओलिवर के पिता के फैक्ट्री में एक नाइट क्लब खोलने का प्लान बनाते हैं। चूंकि जोहाना लॉरेन की फ्रेंड और Tommy लॉरेन का बॉयफ्रेंड होता है, इसीलिए यहाँ पर ओलिवर Tommy से जोहाना के बारे में पूछता है, जिस पर Tommy से ओलिवर को पता चलता है डैनी के गुजर जाने के बाद जोहाना के फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब हो गई है। आगे ये दोनों इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि ये दोनों मिलकर जोहाना के फैमिली के लिए फंडिंग पार्टी को अरेंज करेंगे और उस पार्टी में शहर के सभी अच्छे लोग इनवाइट होंगे। चूंकि वाल्टर पिछले कई दिनों से गायब हो चुका होता है, इसीलिए कंपनी का मैनेजर मोयरा के पास आकर कहता है, आपको कंपनी की कमान संभालनी होगी, अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो हमारी कंपनी के शेयर नीचे गिरते जाएंगे।
शुरू में तो मोयरा इस काम के लिए रेडी नहीं हो पाती, पर ओलिवर और टिया के बार बार रिक्वेस्ट करने के बाद वह राजी हो जाती है। ओलिवर यहाँ पर अपनी माँ से बात कर रहा होता है कि तभी इसके पास डीगल आता है और कोने में ले जाकर कहता है, मैं जानता हूँ तुम डैनी के केस पर काम कर रहे हो, पर डैनी अकेला ऐसा नहीं है जो आग लगी से मरा हो। डैनी जैसे तरीके से पिछले दो सप्ताह में तीन लोग मरे। मुझे लगता है ये कोई सीरियल किलर है। आज भी शहर के एक बिल्डिंग में आग लगी हुई है और मुझे ऐसा लगता है किलर वहां भी आएगा और किसी फायर फाइटर को मारेगा। डीगल की बात सुनकर ओलिवर तुरंत से आग लगी बिल्डिंग में जाने के लिए निकल पड़ता है। इसी क्रम में हम लोग आग लगी बिल्डिंग में एक फायर फाइटर को देख पाते हैं जो बिल्डिंग में लगी हुई आग को शांत करने की कोशिश कर रहा होता है कि तभी यहाँ पर एक मास्क पहना हुआ इंसान आता है और इस इंसान पर हमला करके इसे आग में ढकेलने की कोशिश करता है। पर यहाँ पर हमारा दोस्त यानी हमारा ओलिवर Arrow बनकर आ जाता है और इस इंसान पर हमला करने की कोशिश करता है। Arrow को सामने देखकर ये किलर यहाँ से धमाका करते हुए फरार हो जाता है, पर किलर के फरार होने से पहले Arrow इस इंसान के हाथ पर जले हुए निशान के साथ एक फायरफ्लाई का टैटू देखता है, जिसके बाद ओलिवर लॉरेन को फोन करके किलर के जले हुए हाथ पर टैटू होने वाली बात बताता है। टैटू वाली बात सुनकर लॉरेन एक तरफ तो दूसरी तरफ ओलिवर और डीगल अपने अपने काम में लग जाते हैं। काफी खोजबीन करने के बाद इन्हें पता चलता है फायरफ्लाई का टैटू शहर के कुछ स्पेशल फायर फाइटर के हाथों पर दो साल पहले बनाया गया था। ये वैसे स्पेशल फायर फाइटर थे जो अपने काम में पूरी तरह से निपुण थे। लॉरेन स्पेशल फायर फाइटर के बारे में और ज्यादा पता लगाने के लिए शहर के फायर फाइटर कमांडिंग ऑफिसर के पास पहुंचती है। चूंकि ओलिवर भी डैनी और जोहाना के लिए फंडिंग पार्टी अरेंज कर रहा होता है, इसीलिए फंडिंग पार्टी के सिलसिले में ओलिवर भी फायर फाइटर कमांडिंग ऑफिसर के पास पहुंचता है। यहाँ से इन्हें पता चलता है मैथ्यू नाम का एक इंसान जो स्पेशल फायर फाइटर का कैप्टन था, वो दो साल पहले शहर के किसी बिल्डिंग में लगी हुई आग को बुझाने के क्रम में मर गया था और उसी के मरने के साथ स्पेशल फायर फाइटर के मिशन को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया था। अब एक एक करके मैथ्यू के स्पेशल फायर फाइटर के ग्रुप वाले लोग मर रहे हैं। इस बात को सुनने के बाद ओलिवर एक तरफ तो लॉरेन दूसरी तरफ अपने अपने घर के लिए निकल पड़ते हैं। अब कहानी आती है दो दिन बाद, जहां हम लोग लॉरेन और Tommy को एक साथ एक दूसरे को किस करते हुए देख पाते हैं, जिसके बाद हमें पता चलता है ओलिवर और Tommy ने जो फंडिंग पार्टी अरेंज कर रखी थी वो आज ही है। यहाँ पर सभी लोग पार्टी में व्यस्त होते हैं कि तभी मास्क पहना हुआ डैनी को मारने वाला किलर यहाँ पर आ जाता है और पूरी बिल्डिंग में आग लगाना शुरू करता है। इस मास्क पहने हुए इंसान को सामने से आता हुआ देखकर ओलिवर फुर्ती दिखाते हुए अपनी फैक्ट्री में पहुंचकर Arrow के ड्रेस को पहनता हुआ फिर से पार्टी में पहुंचता है। इसी क्रम में killer fire fighter commanding officer के पास आकर इसे मारने की कोशिश करता हुआ कहता है, तुम मुझे पहचान रहे हो ना, मैं ही मैथ्यू हूँ। मैं उस दिन मरा नहीं था, उस दिन बिल्डिंग में लगी आग में मैं सबसे अंदर आग के बीचों बीच था। मेरी टीम को बचाने के लिए तुमने बैकअप फोर्स भेजा था। बैकअप ने मेरी टीम को निकाल लिया। वो लोग मुझे भी आग से निकाल लेते, पर जल्दबाजी दिखाते हुए तुमने उन्हें वापस बुला लिया। मैंने अपनी टीम की कई दफ़ा जान बचाई थी, पर जब मुझे ज़रूरत थी तब मेरे साथ कोई भी नहीं था, इसीलिए मैं उन सबको मार रहा हूँ और तुम्हें भी मार डालूंगा। मैं तो उस आग से किसी तरह से बच निकला और उसी वजह से मेरी ये हालत है। इतना कहने के बाद Matthew fire fighter commanding officer पर हमला करके इसे मारने की कोशिश करता है। किसी क्रम में यहाँ पर Arrow आ जाता है और इस पर हमला करने लगता है। अपने सामने Arrow को देखकर मैथ्यू बहुत ज़्यादा डर जाता है और अपने आप को आग में समर्पित करता हुआ आग में सुसाइड कर लेता है। जब मैथ्यू के द्वारा डैनी को मारने और लॉरेन और Arrow को डैनी के केस में इन्वॉल्व होने वाली बात क्वेंटिन को पता चलती है, तब वह लॉरेन के पास आकर कहता है, मुझे मेरे ऑफिस से पता चला है तुमने Arrow के द्वारा मुझे दिए गए फ़ोन को अपने पास रख लिया है। खैर चोरी करना तो सही नहीं है, पर तुमने चोरी अच्छे कामों के लिए की है। साथ ही साथ तुम और Arrow मिलकर नेकी का काम कर रहे हो, इसीलिए तुम Arrow के द्वारा दिए गए फ़ोन को अपने पास रख सकती हो। क्वेंटिन की बात सुनकर लॉरेन फ़ोन को अपने पास रख लेती है। वहीं दूसरी तरफ क्वेंटिन मुस्कुराता हुआ अपने ऑफिसर के पास पहुंचता है। यहाँ पर इन दोनों की बातों से हमें पता चलता है इन दोनों ने मिलकर Arrow के द्वारा दिए गए फोन में एक छोटा सा माइक लगा दिया है और अब लॉरेन Arrow से जो भी बात करेगी उसे क्वेंटिन चुपके से सुन पाएगा। दरअसल फ्रेंड्स, क्वेंटिन अभी भी Arrow को पकड़ना चाहता था और इसकी मंशा ये थी कि अगर क्वेंटिन अपनी बेटी को चारे की तरह यूज करेगा तो नीचे ही Arrow एक ना एक दिन इसकी गिरफ्त में होगा। वेल गाइस, Arrow के साथ क्या होने वाला है यही तो अगले एपिसोड की मिस्ट्री है। अगर आप आगे के एपिसोड को देखना चाहते हो तो कमेंट में नेक्स्ट टाइप कर देना, मैं जल्द से जल्द इसके नेक्स्ट एपिसोड को अपलोड करने की कोशिश करूंगा। सो गाइस, वीडियो यहीं तक था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल Desibook को ऑल बेल नोटिफिकेशन के साथ सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे और मुझे आपका सपोर्ट।